हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपनी चैनल Cric11 Prediction में। गाइस, नीदरलैंड बनाम आयरलैंड ECN Netherland tri series का मुकाबला जो खेला जा रहा है, इसको आज हम लोग कवर करने वाले हैं। और ये मुकाबला आप लोगों को बताता चलूँ, ECS जो होता है ना T10 का टूर्नामेंट जो कि Dream11 होस्ट करती है, ये भी Dream11 द्वारा ही खिलाया जा रहा है, जो कि आज यार मुझे मालूम चला। ठीक है, मुझे लगा ECN नाम सुन के कि शायद ड्रीम वालों का ही हो, लेकिन मैंने इस पर इतना ध्यान नहीं दिया था। ठीक है, तो ये मुकाबला आज खेला जाएगा। तो दोनों टीमों की तरफ से कौन से वो 11 खिलाड़ी हैं जो कि आज के मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं और आप लोगों को अपनी टीम में उनको ट्राई करके चलना है। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेसिक चीज़ है जो कि आप लोगों को जानना बेहद ज़रूरी है। नीदरलैंड टीम का रिसेंट फॉर्म देखिएगा, इसी सीरीज का है जहां पे दो मैच विन किए, दो मैच हारी है, एक मैच अबॉन्डेड हुआ है। आयरलैंड की टीम देखिएगा पिछला मैच जीत के यहाँ पे आ रही है। यह मुकाबला कहाँ पे खेला जाएगा? सेम ग्राउंड है जहाँ पे सारे मैच खेले जा रहे हैं। दी हग का ये ग्राउंड नीदरलैंड का रहने वाला है, जो कि नीदरलैंड का होम ग्राउंड रहने वाला है। तो नीदरलैंड टीम को थोड़ा सा ज़्यादा एडवांटेज आप लोगों को मिलता हुआ दिख सकता है, क्योंकि होम ग्राउंड है तो कंडीशन को ये लोग भली बात ही जानते होंगे। लेकिन आयरलैंड, नीदरलैंड, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, इंग्लैंड ये सब सिमिलर कंडीशन होता है, तो आयरलैंड को भी कोई ज़्यादा दिक्कत होना नहीं चाहिए मेरे ख्याल से। बैटिंग विकेट रहेगी जहाँ पे जो तेज गति के बॉलर्स होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल अदा करेंगे। बाकी देखो ओवरकास्ट कंडीशन मतलब कि बारिश के आसार हो सकते हैं यहाँ पे। पिछला मैच तो अच्छे से हो गया, लेकिन इसमें बारिश हो सकती है, जो कि हम लोगों ने पास्ट में भी देखा है, यहाँ पे बारिश हुई है। एवरेज स्कोर 160 170 इस ग्राउंड पे बनता हुआ दिख जाएगा। और पेसर्स का डोमिनेशन रहता है, जहाँ पे 15 विकेट टोटल गिरे हैं, 10 विकेट पेसर्स और 5 विकेट मात्र स्पिनर्स को मिला है। तो अगर तीन विकेट ना पेसर निकालेगा तो एक विकेट आप लोगों को हो सकता है स्पिनर के खाते में जाता हुआ दिख जाए। हेड टू हेड में पाँच मैच खेले गए हैं, और माफ़ कीजिएगा पिछले पाँच सालों में हेड टू हेड में छः मैच खेले गए हैं। नीदरलैंड की टीम ने दो, आयरलैंड की टीम ने चार मैच को विन किया है। लेकिन मेरे ख्याल से ना फिफ्टी फिफ्टी आप लोग चांस मान के चल सकते हो, क्योंकि दोनों team same strength same level की टीम है। बाकी चलिए सबसे पहले दोस्त बात करते हैं विकेट कीपर ऑप्शन। उससे पहले telegram के चैनल पे अगर आप लोग अभी तक नहीं हो तो आ जाइएगा, जिसका कि लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मैंने दे दिया है, पिन कर दिया, आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक वर्क ना करे तो सिंपली सी Cric2580 लिख करके आप लोग सर्च करके आ सकते हो, जो कि जितने दिन के मैचेज होते हैं हम लोग सब यहाँ पे कवर करते हैं। तो यहाँ पे ज़रूर आइएगा और जो वीडियो आप देख रहे हो ना उसको लाइक करना, आगे शेयर करना और यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को दोस्त प्रेस कर लेना। तो विकेट कीपर ऑप्शन से बात की जाए उससे पहले देखो दोनों टीमों की ये पॉसिबल प्लेइंग इलेवन थी पिछले मैच में, और इसी के बेस पे फिलहाल हम लोग अपनी टीम को क्रिएट किया जाएगा।
विकेट कीपर ऑप्शन से बात करते हैं, लॉरेन टकर एक बहुत टैलेंटेड, बहुत होनहार विकेट कीपर हैं और अगर पूरे आयरलैंड के अभी लाइनअप में देखोगे ना तो फॉर्म वाइज बतौर बैट्समैन सबसे बेहतर फॉर्म में लॉरेन टकर ही हैं। इनफैक्ट अगर आप चाहो तो अपनी टीम का वाइस कैप्टन इनको बना सकते हो, तो ये इंपॉर्टेंट है, मैं अपनी टीम में लेके चलूँगा। साथ में देखो स्कॉट सीटफार्ट्स इस सीरीज में उतना बेहतर कुछ परफॉर्मेंस इन्होंने नहीं किया है। पहले मैच देखो ये कुछ खासा नहीं किए, उसके बाद भी कुछ खासा नहीं। पिछले मैच में ड्रीम टीम में थे लेकिन अपने लेवल के हिसाब से इन्होंने परफॉर्मेंस नहीं दिया। लेकिन अच्छी बात यह है ना, अब आप एक चीज़ नोटिस करना, पहले मैच में 20 पॉइंट जो कि अदर पॉइंट, फिर यहाँ पे 12 पॉइंट, यहाँ पे 12 पॉइंट। अब ये वो पॉइंट है जो कि इन्होंने कैचिंग स्टंपिंग से अपनी टीम को दिया है। तो सबसे बड़ा एडवांटेज है कि ये विकेट कीपर खिलाड़ी हैं, तो अगर 30 रन भी कर देते हैं ना और दो विकेट वगैरह, माफ़ कीजिएगा दो कैचिंग स्टंपिंग कर देते हैं तो ईजिली आप लोगों को 50, 55, 60 पॉइंट तक दे सकते हैं। तो इस वजह से मैं कहूँगा टीम में लेके चल सकते हो। और 5 नंबर बैटिंग करा मैं तो स्पेशली नीदरलैंड की टीम अगर फर्स्ट इनिंग में बैट करे तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आयरलैंड 160 170 बना देती है तो ऐसे में इनकी और सेकेंड इनिंग में भी चांसेस है कि स्कॉट सिट्सवार्ट्स की बैटिंग आ जाए। बैटिंग सेक्शन से देखो पिछले मैच में एंड्रू बलबरी ने फिफ्टी प्लस का स्कोर किया, उससे पहले फ्लॉप थे, पहले मैच में फ्लॉप थे, दूसरा मैच हुआ नहीं था। लेकिन अभी हालिया फिलहाल पाकिस्तान के अगेंस्ट सीरीज़ खेला गया था, वहाँ पे भी इन्होंने भाई हाफ सेंचुरी लगाई थी। ये एक कंसिस्टेंट बैटर हैं, आयरलैंड के सबसे कंसिस्टेंट बैटर में से एक हैं, लेकिन थोड़ा सा फॉर्म इनका गड़बड़ है। हो सकता है पिछले मैच में इनको लय मिली है तो उसको ये कंटिन्यू कर सकते हैं, नहीं तो फिर ज़्यादा भरोसा नहीं है। पॉल स्टर्लिंग का भी कोई खासा भरोसा नहीं है, पिछले मैच में इनको भी स्टार्ट मिली, ठीक ठाक इन्होंने भी परफॉर्मेंस किया, लेकिन इनका कोई खासा भरोसा है नहीं, कब क्या कर दें, दिन हो इनका तो शतक भी मार सकते हैं, अदरवाइज ये कुछ भी नहीं करें। क्योंकि टॉप फाइव अगर टी ट्वेंटी आई बैटर आप सर्च करोगे ना most run in international cricket, तो पॉल स्टर्लिंग का आप लोगों को तीसरे चौथे नंबर पे नाम देखने को मिल जाएगा। तो अब आप रिपुटेशन का अंदाज़ा लगा सकते हो कितना बड़ा ये खिलाड़ी है। हैरी टेक्टर जो कि इस सीरीज स्टार्ट होने से पहले अच्छा फॉर्म था, यहाँ पे यार ये फ्लॉप जा रहे हैं जो कि बहुत बड़ा मसला बन रहा है। ये भी पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं लेकिन यहाँ पे बॉलिंग नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा आयरलैंड को इस चीज़ पे ध्यान देना चाहिए जो कि पॉल स्टर्लिंग और हैरी टेक्टर हैं, ये इस टीम के सबसे मतलब कह सकते हो प्रमुख बैटर हैं, लेकिन दोनों ही फॉर्म में नहीं है तो दिक्कत यही है। बाकी एम लिविट की बात करते हैं, आप लोगों को परफॉर्मेंस दिखाता चलूँ। तीन मैच भाई ने खेला है, जहाँ पे पहले मैच में परफॉर्मेंस था और रिसेंट दोनों मैच में इन्होंने कुछ खासा नहीं किया है। तो बैटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात की जाए तो देखो मैक्सो डूड खेले नहीं थे, नहीं तो जो पाउल स्टर्लिंग जो काम करते हैं ना आयरलैंड की तरफ से, सेम नेचर का मैक्सो डूड को खिलाड़ी मान के चल सकते हो। विक्रमजीत सिंह अगर ओडीआई क्रिकेट होता तो ये इंपॉर्टेंट हो सकते थे, इंडिया के खिलाड़ी हैं, आयरलैंड की तरफ से खेलते हैं। टी ट्वेंटी में मैं उनको इतना बेहतर बैट्समैन मानता नहीं हूँ। जॉर्ज डॉकरेल के बॉलिंग वगैरह कर, करने के काफ़ी कम चांसेस है, बारसी वगैरह को जीएल में ट्राई करना। तो अगर लेना चाहते हो तो Andrew Balbirnie, Harry Tector, Paul Stirling में से किसी एक को ट्राई करना, या फिर एम लिविट, इनमें से किसी दो को चाहो तो ट्राई कर सकते हो।
फिलहाल मैं बैटिंग सेक्शन को पेंडिंग में डालता हूं, मैंने एक एक खिलाड़ियों को बता दिया है, पहले देख लेते हैं और अदर जो अच्छे खिलाड़ी हैं उनको हम लोग ले लेते हैं, फिर जो बचेगा तो बैटिंग सेक्शन में कम से कम एक बैट्समैन तो लेना ही है, तो देखते हैं कोई एडजस्ट हो जाएगा तो ठीक ही है। हाँ, ऑलराउंडर में मार्क एडर को बिल्कुल मत छोड़िएगा, सीबीसी आप बना के चल सकते हो, जिस प्रकार के ये खिलाड़ी है बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, एक प्रॉपर ऑलराउंडर खिलाड़ी, बॉलिंग ऑलराउंडर है। बास डी लीड भी एक प्रॉपर ऑलराउंडर खिलाड़ी, दोनों आप लोगों को चार चार ओवर करेंगे। लेवन ब्रिक को भी ले लीजिए। कूटिस कैंपर का कुछ कहना मुश्किल है, देखो बैटिंग आएगी चार पाँच नंबर पे बैटिंग करेंगे, लेकिन बॉलिंग करेंगे नहीं करेंगे, और करेंगे तो चार ओवर नहीं करेंगे, ये तो श्योर है। हाँ, हो सकता है दो ओवर की बॉलिंग दे। ये साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी हैं, खेलते आयरलैंड की तरफ से हैं भले, लेकिन है साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी, इंपॉर्टेंट है, मैं कहूँगा इंपॉर्टेंट, आप टीम में लेके चलिए। बाकी टी प्रिंजल का विकल्प है जो कि सेकेंड इनिंग के बॉल में मुझको ज़्यादा बेस्ट लग रहा है। टी प्रिंजल का बैटिंग क्रम आप लोगों को दिखाता चलूँ कहाँ पर रहने वाला है, ये देखिएगा टी प्रिंजल काफ़ी नीचे यार, एज अ बैटर तो काफ़ी नीचे खेलेंगे, और एक मैच में आई थिंक इन्होंने तीन विकेट निकाला था जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। आ, हाँ, तीन विकेट भी निकाला था, पैंतीस रन भी इन्होंने किया था, तो आप चाहो तो ले सकते हो, लेकिन उतना सेफ नहीं लग रहे हैं। हाँ, एस इलेर ब्रिट, ये जो नीदरलैंड के खिलाड़ी हैं, इनका बैटिंग क्रम वन डाउन शो हो रहा है, ये चाहो तो ले सकते हो, लेकिन इनका भी चार ओवर कंफर्म नहीं है। एज अ बैटर ये मुझे अच्छे लगते नहीं है। तो पहले बॉलिंग सेक्शन से बात कर लेते हैं। विवन किंगामा मस्ट पिक वाले खिलाड़ी, स्पेशली फर्स्ट इनिंग में, लेकिन सेकंड इनिंग में भी आप टीम में कंसीडर ज़रूर करना, क्योंकि नीदरलैंड के सबसे प्रमुख बॉलर में से एक हैं ये खिलाड़ी और डेथ स्पेशलिस्ट बॉलर हैं। हर मैच में एक दो विकेट ये कंटिन्यूसली निकालेंगे, तो इंपॉर्टेंट है, पैंतीस चालीस पॉइंट कम से कम दे ही सकते हैं। पॉलविन मिक्रिन खेले नहीं थे, अगर खेलेंगे और नीदरलैंड की टीम फर्स्ट बॉल करे तो इंपॉर्टेंट है। क्रेक यंग पिछले मैच में तीन विकेट निकाल के आ रहे हैं, बहुत कम लोग टीम में ट्राई कर रहे थे, हम लोगों ने किया था, तीन विकेट इन्होंने निकाला था, दोनों पारी में कहूँगा इंपॉर्टेंट है। बैरी मैकेटी को पिछले मैच में कोई विकेट नहीं मिला था, लेकिन अच्छी बात यह है चार ओवर की बॉलिंग करेंगे और स्पेशली अगर फर्स्ट इनिंग में इनकी टीम बॉल करती है आयरलैंड तो डेथ में बॉलिंग करेंगे तो इंपॉर्टेंट है। दो स्लॉट बच रहा है, तो पॉलविन मिक्रिन अगर खेलेंगे नीदरलैंड की टीम फर्स्ट बॉल करे, या मान लो दोनों इनिंग में भी बॉल करती है और पॉलविन मिक्रिन खेलेंगे तो मैं टीम में ले सकता हूँ। हाँ, ए दत्त का विकल्प है, अगर आप चाहो तो अपने सेकेंड इनिंग में ग्रैंड लीग में ट्राई करना अपनी टीम में, स्मॉल लीग में मत लेना। के क्लीन एज अ डिफरेंशियल मैं इनको लेके चलूंगा, और स्पेशली नीदरलैंड की टीम फर्स्ट बॉल करे ना तो ये इंपॉर्टेंट है, कम से कम दो विकेट इनसे एक्सपेक्ट करूंगा, बिकॉज डेथ में यही बॉलिंग करेंगे। अगर यहाँ पे पॉलविन मिक्रिन नहीं खेल रहे हैं तो नीदरलैंड की तरफ से विवन किंगामा के साथ आर के क्लेन डेथ में बॉलिंग करेंगे। अदरवाइज देखो फ्रीद क्लासन ये जो बॉलर है ना नीदरलैंड के सबसे प्रमुख और सबसे मतलब कह सकते हो अच्छे क्वालिटी वाले बॉलर हैं, खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट है। पॉलविन मिक्रिन इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मैंने कहा कि कुछ डिसीजन है कि जो टॉस पे डिपेंड करेगा। एक बैटर लेना है भाई तो यहाँ पे थोड़ा सा लक के ऊपर डिपेंड करेगा। चलो मैं हैरी टेक्टर को लेके जा रहा हूँ, क्योंकि अगेंस्ट पाकिस्तान भी इन्होंने परफॉर्मेंस किया है और पिछले कुछ सालों में इनका फॉर्म बहुत अच्छा था, भले अभी इन्होंने आ, कुछ खासा नहीं किया है, ठीक है, तो इन्हीं को लेके चल रहा हूँ। बॉलिंग नहीं करेंगे लेकिन करते हैं। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन, तो ये जो तीन खिलाड़ी हैं ना, इन तीनों में से किसी को भी आप अपना सीवीसी बना के चल सकते हो। इनफैक्ट कूटेस कैंपर का भी विकल्प है, आप इनके साथ भी चाहो तो जा सकते हो, ठीक है। मेरे कैप्टन बासडी लीड रहेंगे, वाइस कैप्टन मार्क एडर रहने वाले हैं। देखो बासडी लीड चार नंबर पे बैटिंग प्लस तीन से चार ओवर बॉलिंग करेंगे तो इंपॉर्टेंट है। और एडर नीचे बैटिंग करेंगे, सात आठ नंबर इनका बैटिंग क्रम रहेगा। लॉविन ब्रिक का भी सात आठ नंबर बैटिंग क्रम रहेगा। तो बासडी लीड अगर मान लो तीस चालीस कर देते हैं, दो विकेट निकाल लेते हैं, तो ईजिली अस्सी नब्बे सौ पॉइंट तक दे सकते हैं। तो इस वजह से एज अ कैप्टन यही इंपॉर्टेंट लग रहे हैं। बाकी विकल्प में लॉविन ब्रिक है, कूटेस कैंपर है, यहाँ तक कि टकर जिस प्रकार फॉर्म में है आप इनके साथ जा सकते हो। विकेट कीपरिंग का भी बहुत बड़ा एडवांटेज है, ठीक है। बाकी मैंने कहा ना कि फरीद क्लासन, पॉलविन मिक्रिन, ये दो डिसीजन टॉस के ऊपर डिपेंड करेगा, तो उसके लिए आप लोगों को telegram से जुड़ना आवश्यक है, जिसका कि लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मैंने दिया है। लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से Cric2580 लिख करके सर्च करके आ सकते हो। तो वीडियो को कमेंट करना कैसी लगी आप लोगों को, चैनल पर नए होगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल आइकन प्रेस कर लेना। अब तो दोस्त आईपीएल भी खत्म होने वाला है, कोई बात नहीं यार, साल भर मैच चलते हैं, आप लोगों को साल भर वीडियो मेरे चैनल पे मिलेगी, पर डे एक से दो वीडियो मिलते रहती है, तो क्या दिक्कत है, आप लोग यहाँ पर आओ ना भाई, जो भी अच्छे मुकाबले होंगे सारी अपडेट telegram पे होगी, जो भी वीडियो आएगी यूट्यूब पे मिलेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप फैंटेसी में इंटरेस्ट रखते हो तो। बाकी मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक।